नमस्कार। कहते हैं कि नाम बड़ा होता है, भगवान के नाम से भी काम हो जाता है। नेता, किसी नेता का नाम इतना बड़ा होता है कि उसके नाम से पार्टियां चुनाव जीत जाती हैं। नाम का बड़ा महत्व होता है। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आपके नाम का भी कोई महत्व हो सकता है, आपके नाम की भी कोई कीमत हो सकती है? देश के 130 140 करोड़ लोगों के नाम की भी कोई कीमत हो सकती है? अगर आपने नहीं सोचा है तो कोई बात नहीं, भारत सरकार ने सोच लिया है। आपके नाम की कीमत है एक सौ रुपये। आपका नाम सौ सौ रुपये में बेच सकती है भारत सरकार। भारत सरकार की एक संस्था है आईआरसीटीसी, यह भारतीय रेलवे का एक उपक्रम है। इसने एक टेंडर निकाला है जिसमें उसने ये प्रस्ताव दिया है, कंसल्टेंट बहाल करने का टेंडर है जिसको डाटा मोनेटाइजेशन का काम करना है। मतलब आईआरसीटीसी के पास और भारतीय रेलवे के पास जो डाटा है, उसके पैसेंजर का जो डाटा है, उस डाटा को मोनेटाइज करना है, उस डाटा से पैसा कमाने के उपाय सोचने हैं। जब इस बात की खबर आई तो आईआरसीटीसी के सूत्रों के हवाले से इसका खंडन हुआ। सामने आकर के आईआरसीटीसी ने या भारतीय रेलवे ने इस बात का खंडन नहीं किया। सूत्रों के हवाले से मीडिया में यह खबर चलाई गई कि ऐसी कोई योजना नहीं है, लेकिन ऐसी योजना है। आईआरसीटीसी ने जो टेंडर फ्लोट किया है वो टेंडर अभी उसके वेबसाइट पर है और उस टेंडर में उस उस टेंडर का जो उस टेंडर में ये लिखा हुआ है कि उसको डाटा मोनेटाइज करने के लिए कंसल्टेंट चाहिए है। उस टेंडर का नंबर है e tender number two zero twenty two oblique I R C T C oblique A C R oblique consultancy for digital data monetisation. उस टेंडर में साफ लिखा हुआ है कि e tender for appointment of consultant for digital data monetisation of Indian railway oblique IRCTC. इस टेंडर में साफ लिखा हुआ है कि इंडियन रेलवे और आईआरसीटीसी के पास जो डाटा है उसको मोनेटाइज करने के लिए भारतीय रेलवे को कंसल्टेंट चाहिए है। यह भी है, यह भी कहा गया है इस, इस, इस डाटा मोनेटाइजेशन की इस योजना से भारतीय रेलवे को, आईआरसीटीसी को एक हज़ार करोड़ रुपए की कमाई करने की, की उम्मीद है, एक हज़ार करोड़ की कमाई होने की उम्मीद है। आईआरसीटीसी के पास दस करोड़ पैसेंजर्स की का डाटा है। इसका मतलब है कि एक पैसेंजर का डाटा सौ, एक सौ रुपये में बिकेगा। उसमें आपका नाम होगा, जिस नाम से आप टिकट आरक्षित कराते हैं, आपका पता होगा, आप पता लिखते हैं अगर तो, आपका मोबाइल नंबर होगा, आपका ईमेल एड्रेस होगा, आप स्त्री हैं या पुरुष हैं, आप किस लिंग के हैं वो होगा, आपने किस तरीके से भुगतान किया है वो डाटा होगा, आपका लॉगिन और पासवर्ड भी हो सकता है। इतना ही नहीं, आप किस एजेंट के थ्रू आपने टिकट बुक कराया है उसकी भी जानकारी होगी। तो इतनी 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 सारी चीज़ें जो डाटा है आईआरसीटीसी के पास, भारतीय रेलवे के पास, उससे पैसा कमाने का रास्ता खोजा जाएगा। जो खंडन हुआ है इस खबर का, उसमें भी ये नहीं कहा गया है कि उसमें इस बात का खंडन हुआ है कि हम डाटा बेचेंगे नहीं, लेकिन डाटा से पैसा कमाने के क्या तरीके हो सकते हैं ये कंसल्टेंट खोजेगा। तो आप बताएँ कि डाटा से पैसे कमाने का दूसरा क्या तरीका हो सकता है अगर आप वो डाटा बेचेंगे नहीं, या आप उस डाटा का अगर कुछ और किसी कारोबारी इस्तेमाल में उसका उसका यूज नहीं करेंगे किसी कारोबारी लाभ के लिए, तो फिर कैसे पैसा कमाएँगे? एक हजार करोड़ रुपए अगर कमाने हैं तो कैसे कमाएँगे? जाहिर है वो किसी न किसी कंपनी को दिया जाएगा। वो इस टेंडर में भी साफ है, क्योंकि इस टेंडर में लिखा हुआ है कि जो कंसल्टेंट होगा उसका एक काम, जो स्कोप ऑफ वर्क है, उस स्कोप ऑफ वर्क में लिखा हुआ है कि उसका एक काम मार्केट तलाशना है और इंटरनेशनल मार्केट भी तलाशना है। मतलब सिर्फ भारत में नहीं, वो इंटरनेशनल मार्केट में भी अगर कोई प्लेयर है, कोई ऐसी कंपनी है जिसको इस डाटा की जरूरत हो सकती है, इस डाटा का कोई इस्तेमाल कर सकता है, तो भारतीय रेलवे उसको ये डाटा बेचने के लिए तैयार है। जो नया कंसल्टेंट अपॉइंट होगा वो उसका काम है उस वो मार्केट तलाशना। तो जाहिर है कि भारतीय रेलवे को कमाई करनी है आपका नाम, आपका पता, आपका मोबाइल नंबर, आपका ईमेल आदि बेच करके। अब सोचें इसका आपके जीवन पर क्या असर हो सकता है। आपकी सारी जानकारी, इतना ही नहीं, आप आप अगर यात्री हैं, यात्री रेल के तौर पर रेल में सफ़र किया है उसकी भी सारी जानकारी है, और आपने कोई सामान बुक कराया है, कोई माल ढुलाई हुई है, जो पार्सल भेजे गए हैं उसमें भी जो जानकारी आपने डाली हुई है उस जानकारी को भी मोनिटाइज करना है। अब सोचें भारत जैसे देश में जहां डाटा प्रोटेक्शन का कोई अभी फर्म या कोई ठोस कानून नहीं है, अभी भारत कानून बनाने की प्रक्रिया में है, अभी डाटा प्रोटेक्शन बिल संसद में पेश किया गया था और वो वापस हो गया है, क्योंकि उसको उसको श्रीकृष्णा कमेटी की जो जस्टिस श्रीकृष्णा कमेटी बनी थी उस कमेटी की सिफारिशों के आधार पर बिल बनाया गया था और वो बिल संसद में पेश किया गया था। लेकिन उस पर जो आपत्तियां हुई उन आपत्तियों को देखते हुए एक संयुक्त संसदीय समिति बनाई गई जिसने उसकी जांच की और 90 से ज़्यादा सुझाव उसने संशोधन उस बिल में सुझाए। उसके बाद वो बिल वापस कर दिया गया। अब वो सरकार ने कहा है कि वो बिल नए नए सिरे से उस बिल को सरकार तैयार करेगी और तब पेश करेगी। अब उसके भी और भी उसको बिल को वापस लिए जाने की और कहानी है, उसमें नहीं जाना है। वो ये भी कह रहे हैं लोग कि जो डिजिटल कंपनियां हैं उनका प्रेशर था, जो मोबाइल कंपनियां हैं, जो दूसरी सर्विसेज देने वाली कंपनियां हैं, वो नहीं चाहती हैं कि इस तरह का बिल आए, क्योंकि वो उन, उनको फिर डाटा लोकलाइजेशन का प्रेशर हो सकता है उनके ऊपर, या डाटा सर्वर कहाँ रखें उसका एक प्रेशर हो सकता है, उनको कई तरह की चीज़ें, उनके ऊपर कई तरह की बाध्यताएं आ सकती हैं, तो उनके दबाव में भी बिल वापस हुआ है, ऐसा भी कहा जा रहा है। लेकिन आज हम लोग के हम लोग के की चर्चा का विषय वो नहीं है। आज है कि भारत के नागरिकों का जो डाटा भारतीय रेलवे के पास है उसका कैसे मोनेटाइज करेंगे और उसका क्या असर होगा आम आदमी के जीवन पर।
वह यह सवाल इसलिए है क्योंकि भारत में डाटा प्रोटेक्शन का कानून नहीं है। डाटा प्रोटेक्शन का बिल जब तक नहीं बन जाता है तब तक इस तरह के आंकड़े बेचने से एक आम नागरिक की निजता पर बहुत बड़ा खतरा हो सकता है, उसकी निजता प्रभावित हो सकती है। आप ध्यान रखें कि अभी पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट में एक केस था, justice Puttaswamy versus government of India. उस केस में, उस केस की सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने ये अहम जजमेंट दिया कि निजता का अधिकार मौलिक अधिकार है। सुप्रीम कोर्ट ने उसको संविधान के अनुच्छेद 14 यानी समानता के अधिकार, 19 और 21 यानी सम्मान के साथ जीवन के अधिकार, बोलने और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के साथ जोड़ा है उसको। यानी यह बुनियादी संविधान द्वारा दिए गए बुनियादी अधिकार में शामिल है निजता का अधिकार। हमको सम्मान से अपनी निजता को सुरक्षित रखने, गोपनीय रखने का अधिकार हासिल है। जब ये कानून है, जब निजता का अधिकार मौलिक अधिकार है, फिर किस तरह से भारत सरकार एक आम नागरिक का डाटा बेचने या उससे पैसा कमाने के बारे में सोच सकती है? क्या इससे, इसके जरिए सरकार जो निजता के इस अधिकार, अगर एक बार सरकार निजता के इस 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 मान्यता को का खंडन करती है, इस मान्यता से आगे बढ़कर वो डाटा का इस्तेमाल शुरू करती है, फिर तो एक रास्ता खुल जाएगा, फिर तो किसी भी तरह का इस्तेमाल किया जा सकता है। अभी पिछले दिनों दो तीन साल पहले की बात है जब आईआरसीटीसी के का 9 लाख लोगों का डाटा आईआरसीटीसी की साइट से गायब होकर के और डार्क वेब पर पाया गया था। ऐसी खबरें आई थी कि डार्क वेब में 9 लाख लोगों का डाटा अवेलेबल है। आप सोचें डार्क वेब में जहां सिर्फ आपराधिक और उस तरह के लोग सक्रिय हैं और जहां कई तरह की, जहां से किस कई तरह की आपराधिक वारदातें होने की संभावना रहती है, उस जगह पर डाटा उपलब्ध था 9 लाख लोगों का। क्या उनके, उन, इससे उनकी निजता के लिए खतरा और उसके अलावा उनकी जान के लिए, उनके जीवन के लिए, उनके परिवार की सुरक्षा के लिए खतरा नहीं पैदा हो सकता है? उनकी आर्थिक सुरक्षा खतरे में नहीं पड़ सकती है? अगर इस तरह का अगर डाटा प्रोटेक्शन कानून नहीं है, हमारे पास डाटा सुरक्षित रखने के ऐसे उपाय नहीं है जिससे हैकर्स को रोका जा सके, वो हमारे यहाँ डाटा चोरी नहीं कर सके, जब इतना मजबूत हमारा प्रोटेक्शन वॉल नहीं है तो फिर क्यों इस तरह के काम में इतना डाटा स्टोर करना और उस डाटा को इस तरह से किसी निजी कंपनी को मुहैया कराने की तैयारी करना, यह कैसे जायज ठहराया जा सकता है? अब आप सोचें, अब इससे आगे एक खतरे की तस्वीर देखें। आप सोचें अगर किसी दिन भारत सरकार आधार का डाटा मोनेटाइज करने की सोचने लगे, फिर क्या होगा? भारत के 130 करोड़ नागरिकों का आधार का डाटा है। बच्चा जन्म लेते ही ऐसी ऐसी हर दिन खबरें आ रही हैं कि एक दिन में कितने नवजात बच्चों का, मतलब जन्म लेने के आधे घंटे एक घंटे के भीतर कितने बच्चों का आधार बना। जब बच्चा जन्म लेने के साथ ही सबसे उम्रदराज व्यक्ति तक का आधार का डाटा उपलब्ध है, अगर किसी दिन सरकार कहे कि हम उस 130 करोड़ लोगों के डाटा को मोनिटाइज करना चाहते हैं, उसमें बायोमेट्रिक सूचना है, उसमें आपके, आपकी उंगलियों के निशान है, उसमें आपकी आंख का रेटिना सुरक्षित रखा गया, उसमें सारी चीजें सुरक्षित रखी गई, आपका बायोमेट्रिक डाटा सुरक्षित है, अगर उसको किसी दिन सरकार मोनिटाइज करने की सोच ले फिर क्या होगा? फिर कैस, किस, कितने तरह के थ्रेट खड़े होंगे, इसका आप, आप सिर्फ इसकी कल्पना कर सकते हैं। ये हजार करोड़ दो हजार करोड़ रुपए कमाने के लिए क्या सरकार इस तरह से अपने नागरिकों की सुरक्षा को खतरे में डाल सकती है?
एक खजाना है सरकार के पास, ये डाटा माइनिंग एक सब चलता है, डाटा इज न्यू ऑयल भी कहा जाता है कि आज नए जमाने का तेल है डाटा। लेकिन क्या वो डाटा, उसमें ये सरकार को ये फर्क नहीं करना चाहिए कि कौन सा डाटा लोगों को उपलब्ध कराना चाहिए, कौन सा डाटा प्राइवेट कंपनियों को देना चाहिए, किस डाटा को पूरी तरह से गोपनीय रखना चाहिए ताकि उसके नागरिकों की सुरक्षा और उसकी आर्थिक या सामाजिक सुरक्षा या निजी सुरक्षा पर कोई खतरा ना आए। क्या यह किसी एक, एक सवाल यह भी खड़ा होता है कि क्या ऐसा है कि किसी दूसरी योजना के तहत, किसी बड़ी योजना के तहत जो वर्ल्ड, जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की बात हो रही है, उसमें किसी तरह से इस डाटा का इस्तेमाल होना है, नागरिकों के सर्विलेंस के लिए इस्तेमाल होना है? अन्यथा इसकी क्या जरूरत है अगर आपके पास ये डाटा है, सरकार के पास ये डाटा है कि किसी व्यक्ति ने किस माध्यम से टिकट बुक कराया है, उसने क्या मीन्स यूज किया है, उसने कैश देकर के टिकट बुक कराया है या क्रेडिट कार्ड से कराया है या यूपीआई के थ्रू कराया है, इस जानकारी को किसी के साथ शेयर करने का क्या मतलब हो सकता है? यह भी डाटा सुरक्षित है आईआरसीटीसी के पास और भारतीय रेलवे के पास कि किस तरह से आदमी ने टिकट बुक कराया। अब क्या भारत एक सर्विलेंस स्टेट की तरफ बढ़ रहा है, उसकी, उसमें एक पड़ाव यह भी है। ये सवाल इसलिए भी खड़ा होता है कि पिछले दिनों सीबीडीटी ने, जो central board of direct taxes है, जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जिसके अंदर में आता है, जो काम करता है, उसने अंतर्राष्ट्रीय विमानन कंपनियों से कहा कि वे यात्रियों के का डाटा शेयर करें, अपने यहाँ जो उनके विमान से जो यात्री सफर कर रहे हैं उनका डाटा शेयर करें। उसमें कहा गया कि उन यात्रियों के नाम बताएं, उनका पीएनआर डिटेल दें, उनकी यात्रा का दिन बताएं, उनका किस दिन का उन्होंने जो उनका कॉन्टैक्ट नंबर है वो बताएं, उनके बिल का कैसे भुगतान हुआ है वो बताएं, उनका चेक इन स्टेटस बताएं, उनका बैगेज क्या था उनके साथ वो बताएं, उनकी सीट नंबर क्या है, उन्होंने किस एजेंट से टिकट बुक कराया, ये सब बताएं। ये किसी आप एक कोई कोई बैड कैरेक्टर है, कोई आपराधिक छवि का व्यक्ति है, आप उसकी उसका सर्विलेंस करें, उसकी निगरानी करें, ये बात समझ में आती है। आप क्या हर आदमी का हर आदमी का डाटा इस तरह से इतना माइन्यूटली, इतना बारीक स्तर पर जा करके उसको स्क्रूटनी करके और उसमें फिर आप बैड एलिमेंट पकड़ेंगे, क्या इससे हजारों लाखों करोड़ों आम आदमी की निजता नहीं प्रभावित होगी? ये दूसरी बात है। आईआरसीटीसी का डाटा बेचने के लिए या उसके उसके डाटा को मोनेटाइज करने के लिए कंसल्टेंट अपॉइंट करने का जो टेंडर है, उसके साथ अगर आप मिल, इस मिला इस बात को मिला करके देखें कि हवाई यात्रा करने वालों का सारा की सारी सूचना मांग रही है सरकार, तो फिर एक, एक दूसरी तस्वीर समझ में आती है, एक समझ में आता है कि सरकार का कुछ दूसरा भी इरादा हो सकता है। अब ये एक पुरानी कहावत है कि जिस विचार का समय आ गया हो उस विचार को नहीं रोका जा सकता है। तो ये मान के चलें क्या हम ये कि ये समय आ गया है कि हमारी निजता समाप्त हो गई है, हमारी निजता का कोई मतलब नहीं है, बिग ब्रदर वॉच कर रहा है हर मिनट। ये जो जॉर्ज ऑरवेल का का वो समय आ गया है, ऑरवेलियन सोसाइटी बन रही है।
ये 2017 में जब सुरेश प्रभु रेल मंत्री थे तब उन्होंने डाटा मोनेटाइजेशन का सुझाव दिया था। उन्होंने एक प्रस्ताव दिया था कि रेलवे के पास इतना बड़ा ह्यूज डाटा स्टोरेज है, उसके पास एक खजाना है, माइंस है, गोल्ड माइन है, उसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए, उससे पैसा कमाया जाना चाहिए। जब सारे खनिज बेच करके सरकार पैसा कमा रही है तब भी डाटा को माइंस बना करके उसको हज़ार दो हज़ार करोड़ की कमाई करनी है। 2017 में सुरेश प्रभु ने यह प्रस्ताव दिया था और उसके बाद से इस पर विचार हो रहा है लगातार। उसी विचार के तहत कई बार यह हुआ, कई लोगों ने जब इस पर आपत्ति की तो बार बार इस विचार को रोका गया। जब ये आपत्ति हुई कि जब तक डाटा प्रोटेक्शन बिल बन नहीं जाता है, जब तक हम अपने डाटा को सुरक्षित रखने का एक सिस्टम नहीं बना लेते हैं, जब तक निजता को निजता की रक्षा का उपाय नहीं कर लेते हैं, तब तक इस तरह का कोई काम नहीं करना चाहिए है। लेकिन अब वो स्थिति नहीं है। अब सरकार एक टेंडर जारी कर चुकी है जिसमें एक कंसल्टेंट अपॉइंट होना है जो इस डाटा के खजाने को के मोनेटाइज करने का काम करेगी। उनतीस अगस्त तक इसका टेंडर है, आखिरी डेट उनतीस अगस्त है इस टेंडर की। अब आप सोचें इस टेंडर के क्या क्या खतरे हो सकते हैं, आप भी सोचें बैठ करके। आज जो लोग जानते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को जानते हैं, जो लोग मशीन लर्निंग को जानते हैं, उनको पता है कि जो एल्गोरिदम आज लिखे जा रहे हैं वो किस तरह से डाटा एनालाइज करते हैं, उस डाटा का कितने तरह से इस्तेमाल होता है। आप अपने घर में बैठे रहेंगे और आपका नाम बेच करके सरकार भी पैसे कमाएगी और उस नाम से दूसरी प्राइवेट कंपनियां जो अंतर्राष्ट्रीय दूसरे देश की कंपनी भी हो सकती है वह भी लाभ कमाएगी। धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।